तो 4 जुलाई की तारीख आ गई है, बल्कि यूं कहें तो नजदीक आ गई है और एक बार फिर से ज्ञानवापी मामले पर सुनवाई होनी है। लेकिन हिंदू पक्ष क्या सोच रहा है, हमारे साथ मुख्य पैरोकार सोहन लाल आर्य जी मौजूद है। सोहन लाल जी, 4 जुलाई की तारीख, लंबा समय इंतजार का, इस दौरान क्या रहा, किस तरह की तैयारियां रही, क्या कर रहे थे आप?
बिल्कुल, हम लोग 4 जुलाई माननीय जिला जज के यहाँ तैयार है एकदम अपनी हाँ अपनी बात रखने के लिए। हमारी अगली मांग, सर्वे तो हो चुका, लेकिन अब सर्वे के बाद अगला कदम हमारा ये है एएसआई की मांग, दूध का दूध पानी पानी के लिए प्रत्यक्ष।
एएसआई क्या, एएसआई सर्वे की मांग कर रहे हैं?
हाँ हाँ, एस एएसआई परिचय हो सके, जैसा श्री राम जन्मभूमि में हुआ और एएसआई के कारण ही सुप्रीम कोर्ट के कारण वरीयता मिली हम लोग को। इस तरह हम एएसआई की मांग करते हैं अपने ज्ञानवापी उद्धार के मामले में जो है।
अच्छा, मामला पोषणीय है या नहीं है, इसको लेकर सुनवाई हो रही है और इस सुनवाई में मुस्लिम पक्ष का अभी तक का अपडेट क्या था? मुस्लिम पक्ष अभी अपना पक्ष रखेगा, फिर आप लोग रखेंगे, क्या अपडेट है?
हाँ, अभी मुस्लिम पक्ष जो है 4 जुलाई को मुस्लिम पक्ष अपनी बात रखेगा, अभी हो सकता दो तीन दिन और रखे, इसके बाद हिंदू पक्ष रखेगा। और पोषणीयता का जहां तक प्रश्न है, हम हर हालत में पोषणीयता सक्षम होंगे, हमारी बात पूरी सुनी जाएगी और उसमें ऐसी कोई भी समस्या नहीं है। और हमारा जो अगला कदम है पोषणीयता के बाद सर्वे आप रिपोर्ट दे चुके हैं, सारा का सारा हम लोग के पक्ष में है, सारे मंदिर के प्रमाण हमारे पक्ष में है, शिवलिंग मिला है और पूरा का पूरा जो ढांचा, जो मंदिर का ही ढांचा है, उस पर जो है यह अपना से एक ढांचा मस्जिद का बना दिए हैं, सारा का सारा मंदिर पक्ष में, इसीलिए एसआई की मांग कर रहे हैं। पूरा का पूरा पश्चिमी दीवार जो हमारा 8 अगस्त सोलह सौ उनहत्तर का औरंगजेब ने तोड़ा, उसके लिए एएसआई की मांग अत्यंत जरूरी है ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो सके।
किससे मांग करेंगे, कैसे मांग करेंगे?
माननीय जिला, माननीय न्यायालय का हर स्तर पर चाहे हो, यहाँ पर वाराणसी न्यायालय में चाहे हाई कोर्ट में हो, हर जगह पर जहां भी हमारी हो उपयुक्त स्थान होगा, हर जगह हम एएसआई की मांग करेंगे और उसमें भी हमको सफलता मिलेगी। जिस तरह हमको सर्वे मिला वहां भी सफलता मिलेगी, ऐसा देवाधिदेव महादेव प्रलयंकर से मेरी प्रार्थना है।
एक मामला इसके पहले भी आया था, राडार तकनीक से एएसआई सर्वे कराने की मांग हुई थी, फिर वो मामला लंबित और अभी तक कोर्ट में वो चल रहा है, हाई कोर्ट में वो मामला चल रहा है।
हाँ।
तो उस मामले से जोड़कर इसको आप देखेंगे या फिर एक नया मामला आप भी अलग से एएसआई सर्वे की मांग?
नहीं, ये मामला एक अलग से है, क्योंकि श्रृंगार गौरी के दर्शन पूजन का मामला यह अलग से मामला उससे जुड़ा हुआ नहीं है। इसी तरह एएसआई की मांग ये अलग मांग है हमारी जो है, यह इस मुकदमे के अंतर्गत ये मांग मांग है जो है। हम चाहते हैं एएसआई की मांग स्वीकार हो, दूध का दूध पानी का पानी हो और देवाधिदेव महादेव और श्रृंगार गौरी के साथ न्याय हो सके।
तो सोहन लाल आर्य जी काफी जोश में, और अब अगली सुनवाई के लिए और इसके साथ ही वादी भी हमारे साथ मौजूद हैं। और जब ये सर्वे चल रहा था तो काफी आप देखे हमारे साथ आप जुड़ी रही, चलती रही, जाती रही, तो परेशान भी दिखती थी, ऐसा डर भी कभी-कभी होता था कि क्या आएगा नतीजा, क्या सर्वे में निकल कर आएगा, लेकिन सर्वे में जो चीजें स्पष्ट हुई वो पूरे देश ने देखा। तो अब उम्मीदें कैसी है, एक बार फिर से इस पूरे मामले पर सुनवाई होने वाली है?
जी, 4 जुलाई से सुनवाई होने वाली है। हम लोग पूर्ण, पूर्ण तैयार हैं। अभी तो फिलहाल 2-4 दिन जितना भी समय लगे मुस्लिम पक्ष अपना रखेंगे, उसके बाद हम लोग अपना पक्ष रखेंगे।
आप लोग चार वादीगण हैं, तो आपस में आप लोगों ने बातचीत कर ली है, पूरी तरह से तैयारी एकदम कमर कस ली है आप लोगों ने कि लड़ाई एकदम आर पार एकदम पूरी तरह से।
जी, हम लोग एकदम जी, हम लोग चारों एकदम मिलके हैं, कोई हम लोग में ये नहीं, हम लोग एकदम एक साथ हैं, एकजुट हैं और हम लोग ने चारों ने बात कर ली है। और हम लोग एएसआई की भी मांग करेंगे कि उसके माध्यम से भी हमारा ये सर्वे पूर्ण हो।
आ, लेकिन इस बीच में एक ट्विस्ट भी आया था, जितेंद्र सिंह बिसेन और फिर हरिशंकर जैन जी, ये लोग कहीं ना कहीं अलगाव की स्थिति बनी थी। क्या अभी भी वो देखने को मिलेगा, अलगाव देखने को मिलेगा, या फिर वही जो पुराना बयान था कि मंजिल एक है, रास्ते अलग-अलग हैं?
जी, वही, वही है। विष्णु जैन जी, शंकर जैन जी सब हमारे अपने वकील हैं। अब बिसेन जी का उनकी अपनी सोच है, वो क्या सोचते हैं क्या करते हैं, अब उनके बारे में हमारी जानकारी नहीं है, लेकिन हम लोग का मामला अभी चलता रहेगा।
तो तैयारी पूरी है और 4 तारीख का इंतजार है। और जो हिंदू पक्ष के वादीगण हैं वो पूरे जोश के साथ कमर कस के इस मुकदमे में उतरने की तैयारी में है। और अगली रणनीति की बात करूं तो अगली रणनीति इनकी है, इस पूरे मामले पर एएसआई सर्वे की मांग की जा रही है। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।